नमस्कार, मैं रत्न सेन भारती। आज हम बात करेंगे कबाड़ से पैसा कमा सकते हैं। अगर आपकी गाड़ी 15 से 20 साल से अधिक पुरानी है तो आपको एक बार विचार करने की ज़रूरत है कि गाड़ी को रखना है या फिर स्क्रैप करना है, क्योंकि रखने पर आपको एक बार फिर से रजिस्ट्रेशन के नाम पर भारी भरकम राशि चुकानी पड़ सकती है। ऐसे में अगर आप स्क्रैप करवाते हैं तो आपको उस गाड़ी के सामान का और उसके इंजन का अलग अलग कीमत मिल सकता है। प्रदेश में प्रदूषण को ध्यान में रखते हुए राज्य सरकार की तरफ से यह फैसला लिया गया है कि ऐसे में अब कहा जा रहा है कि प्रदेश में अनफिट गाड़ियों के लिए बहुत ही जल्द स्क्रैप सेंटर खोला जाएगा। इस सेंटर को लेकर यह भी बताया गया है कि जून महीने के बाद से आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। इस प्रक्रिया में आम लोगों को भी शामिल किया गया है। इधर परिवहन विभाग ने स्क्रैप को लेकर काम करना शुरू कर दिया है। साथ ही साथ सरकार की तरफ से यह भी कहा गया है कि इस योजना की शुरुआत को लेकर यह बताया गया है कि इस योजना का सृजन होने से लोगों को रोजगार मिलेगा। विभाग की तरफ से यह भी बताया गया है कि जो गाड़ियों का स्क्रैप करवाएंगे उन वाहन मालिकों को विशेष छूट मिलने वाली है। साथ ही साथ यह भी कहा गया है कि व्यावसायिक गाड़ियों के लिए नई गाड़ी की खरीद पर टैक्स में 25% के साथ साथ व्यावसायिक गाड़ियों को लेकर 15% तक की छूट देने की बात कही गई है। मीडिया में चल रही खबरों की माने तो स्क्रैप सेंटर खोलने वाले आवेदकों को करीब 11 लाख रुपये खर्च होने की बात कही गई है। साथ ही साथ यह भी कहा गया है कि इसमें 10 लाख बैंक गारंटी ली जाएगी। साथ ही साथ यह भी कहा गया है कि 1 लाख रुपये निबंधन फीस लेनी होगी। विभाग की तरफ से जारी अपडेट के अनुसार यह बताया गया है कि कबाड़ केंद्र खोलने की मंजूरी 10 सालों के लिए दी गई है। साथ ही साथ यह भी कहा गया कि इसे अगले 10 सालों के लिए आप बढ़वा भी सकते हैं। परिवहन विभाग की तरफ से जारी अपडेट के अनुसार यह बताया गया है कि कबाड़ केंद्रों की निगरानी करेगा ताकि गाड़ियों को नष्ट होने की प्रक्रिया में पूरी पारदर्शिता बनी रहे। विभाग ने यह भी बताया कि किन किन गाड़ियों को स्क्रैप किया जा सकता है। तो इसमें है कि परिवहन विभाग की तरफ से जिसे अनफिट घोषित किया गया है वैसी गाड़ियों को 15 से 20 साल जो गाड़ियां पुरानी हैं, व्यावसायिक हैं और 20 साल से अधिक गाड़ियां जो कि पुरानी हैं, निजी गाड़ियां हैं, उन गाड़ियों को जो है स्क्रैप करने की बात कही गई है। साथ ही साथ यह भी बताया गया है कि जो गाड़ियां अगलगी और दुर्घटना के बाद बेकार हो चुकी हैं वैसी गाड़ियों को जो है स्क्रैप में डाले जाने की बात कही गई है। इस दौरान यह भी बताया गया है कि किसी भी गाड़ी को स्क्रैप करने से पहले उस गाड़ी की पूरी तरह से जांच की जाएगी। इस दौरान इस बात की जांच की जाएगी कि जिस गाड़ी को स्क्रैप किया जा रहा है वह चोरी का तो नहीं है। बता दें कि इस दौरान गाड़ी की जांच, उस गाड़ी का आपराधिक रिकॉर्ड भी देखा जाएगा। साथ ही साथ गाड़ी के नंबर का मिलान किया जाएगा। वहीं गाड़ी मालिक को ऑनर बुक के साथ स्वतः अभिप्रमाणित शपथ पत्र भी जो है देना होगा, जिसमें कि यह लिखा होगा कि यह गाड़ी जो है उनका है और वो स्क्रैप करवाना चाहते हैं, इसमें किसी तरह का कोई भी गलत काम नहीं हुआ। तो एक तरह से कहने कि Bihar में स्क्रैप को लेकर जो है एक नया रोजगार आपके सामने उपस्थित है। इसे हम कहते हैं कि कबाड़ से पैसा कैसे कमाया जा सकता है। ये जो पूरी स्कीम है ये अब Bihar में आने वाली है। Bihar और Bihar से जुड़ी हुई और भी ऐसी खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।